हेलो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे एक ऐसे Multibagger Share के बारे में जिसका मार्केट कैप है दो लाख अस्सी हजार सत्रह करोड़ रुपए। मतलब ये एक लार्ज कैप कंपनी हो जाती है। और दोस्तों इसके अलावा मार्केट कैप के अनुसार जो टॉप कंपनीज है उसके अंदर इसका सत्रहवां नंबर आता है इंडिया के अंदर। और दोस्तों मैं इसको एक Multibagger Share क्यों कह रहा हूं वो हम जान लेते हैं। तो दोस्तों जब इस आईपीओ की लिस्टिंग थी करीबन 2017 को ये आईपीओ लिस्ट हुआ था, 21 मार्च 2017 को इसकी लिस्टिंग थी। और जिन जिन लोगों को ये आईपीओ अलॉट हुआ था तो दो सौ निन्यानवे रुपए के अंदर ये आईपीओ लोगों को अलॉट हुआ था, मतलब टू नाइनटी नाइन रुपीज में ये आईपीओ अलॉट हुआ था। और दोस्तों लिस्टिंग वाले दिन जो इसकी लिस्टिंग हुई थी छह सौ चार रुपए के अंदर, मतलब लिस्टिंग होते ही लोगों के पैसे दुगुने कर दिए थे। और उसके अलावा लिस्टिंग वाले दिन ये हाई गया था छह सौ पचास रुपए के आसपास, तो मतलब लिस्टिंग वाले दिन ही लोगों के पैसे डबल कर दिए। तो दोस्तों कहानी यहीं खत्म नहीं होती है। और लिस्ट होने के बाद ये लोएस्ट गया है पांच सौ साठ रुपए पर, और उसके बाद ये हाईएस्ट गया है अभी दो महीने पहले ही ये हाईएस्ट गया है उनसाठ सौ रुपए पर, मतलब पांच हजार नौ सौ रुपए पर ये हाईएस्ट गया है। तो दोस्तों अगर किसी ने पांच सौ साठ रुपए के आसपास भी अगर उस शेयर को लिया होता और उनसाठ सौ रुपए के आसपास भी सेल किया होता तो लगभग उसके जो पैसे हैं दस पॉइंट तिरपन गुना हो जाते, मतलब उसके एक लाख रुपए दस पॉइंट तिरपन लाख रुपए हो जाते। मतलब जिनको आईपीओ अलॉट नहीं हुआ, लिस्टिंग के बाद भी जिसने शेयर लिया है तो उसके भी पैसे लगभग दस गुना हो गए। और जिन लोगों को भी ये आईपीओ अलॉट हुआ था तो उनसाठ सौ के हिसाब से इनका अगर रिटर्न देखें तो उन्नीस पॉइंट तिरपन गुना ये रिटर्न दे चुका है। मतलब एक लॉट के पंद्रह हजार रुपए जिसने इन्वेस्ट किए थे उसके लगभग तीन लाख रुपए हो गए थे जब इसकी प्राइस उनसाठ सौ रुपए के आसपास थी। तो दोस्तों इस शेयर ने बहुत जबरदस्त रिटर्न दिए हैं, इस कारण मैं इस शेयर को Multibagger Share कह रहा हूं। तो दोस्तों ये तो थी इसकी पास्ट की ग्रोथ स्टोरी। और दोस्तों अभी जो इसका प्राइस चल रहा है लगभग तैंतालीस सौ बाईस रुपए के आसपास, तो इस कारण काफी लोग क्या है कि इंटरेस्टेड हैं इस शेयर को खरीदने में, और लोग उम्मीद भी जता रहे कि और थोड़ा गिर जाता है तो उसके बाद एंट्री बनाएं। तो, तो दोस्तों और कितना तक गिर सकता है और उसके अलावा इसका नेक्स्ट टारगेट क्या रहेगा, मतलब अगर हम इन्वेस्ट करते हैं तो हमारा नेक्स्ट टारगेट क्या रहना चाहिए इस शेयर के अंदर। और दोस्तों हम बात करेंगे ये शेयर इतना क्यों चल रहा है, लोग इतने क्यों इंटरेस्टेड हैं इस शेयर को खरीदने के लिए। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है तो फ्री में डीमेट अकाउंट बनाने की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर है। और दोस्तों आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, इससे क्या है कि आपको सीधा नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आपकी कोई भी अपडेट मिस नहीं होगा। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस कंपनी की खास क्या चीज है जिसके कारण क्या है कि लोग इसमें काफी ज्यादा इंटरेस्टेड हैं। तो दोस्तों इस कंपनी की सबसे मेन खास बात तो ये है कि इस कंपनी के जो प्रमोटर है वो सबसे जबरदस्त हैं। मतलब इस कंपनी के जो प्रमोटर है राधा किशन दामानी, जो कि राकेश झुनझुनवाला के भी गुरु हैं। तो दोस्तों कंपनी के प्रमोटर तो बहुत जबरदस्त हैं, पर उसके अलावा एक और खास बात है इस कंपनी के अंदर। तो दोस्तों इनकी सबसे खास बात यह कि इनका माल खरीदने का जो तरीका है वो बहुत जबरदस्त है। मतलब कम रेट, सस्ते दामों के अंदर ये माल खरीदती है, फिर उसके बाद अपने कस्टमर को भी कम प्राइस के अंदर अपना माल सेल करती है।
जिसके कारण क्या है कि जो Dmart के स्टोर्स हैं वो अपने सस्ते दामों के लिए काफी फेमस हैं। दोस्तों Dmart एक सुपर मार्केट की चेन है। फिर दोस्तों दूसरी सबसे खास बात यह है कि जो कोई भी कंपनी माल खरीदती है उसका पेमेंट साइकिल जो होता है लगभग एक से डेढ़ महीने के आसपास का होता है। पर दोस्तों Dmart का जो खरीदने का तरीका है वो क्या है कि पेमेंट को डिले नहीं करती, मतलब जो बाकी कंपनियां हैं एक से डेढ़ महीना लगा देती है पेमेंट करने में, तो ये कंपनी क्या करती है कि कुछ ही दिनों के अंदर उसका पेमेंट कर देती है, तो जल्दी पेमेंट हो जाता है। तो इस कारण क्या है कि और ज्यादा ये बार्गेनिंग कर पाते हैं, मतलब प्राइस के लिए और ज्यादा बार्गेनिंग कर पाते हैं, क्योंकि जो माल खरीदते हैं बिल्कुल उधारी में नहीं खरीदते और हैंड टू हैंड पैसे देते हैं, जिसके कारण क्या है कि इनको और भी सस्ते दामों में माल मिल जाता है। और तीसरी खास बात यह है कि जहां पर भी अपना स्टोर खोलती है तो पहले लैंड बाय कर लेती है, जिसके कारण क्या है कि उनको जो लॉन्ग टर्म के अंदर काफी फायदा होता है। रेंट पर पैसा खर्च होता है वो उस पर खर्च नहीं होता है। और उसके अलावा अगर आपने Dmart के स्टोर्स वगैरह देखे होंगे तो उसके अंदर ज्यादा इंटीरियर वगैरह नहीं होता है, ज्यादा शो वगैरह नहीं होता, एकदम सिंपल उनकी बिल्डिंग होती है। इसके कारण क्या है कि उनका खर्चा काफी कम हो जाता है। और दोस्तों इसके अलावा कंपनी के प्रमोटर हैं वो भी काफी मजबूत हैं, तो इस कारण क्या है कि कंपनी और जबरदस्त मजबूत हो जाती है। राधाकिशन दामानी भी एक जबरदस्त इन्वेस्टर हैं। और दोस्तों इसके पास आज की तारीख में दो सौ चौंतीस स्टोर्स हैं ग्यारह स्टेट्स के अंदर। और दोस्तों इसका जो मेन रेवेन्यू जनरेट होता है फूड और एफएमसीजी से लगभग बहत्तर परसेंट के आसपास का, और अट्ठाईस परसेंट का जो रेवेन्यू जनरेट होता है जनरल और एपेरियल प्रोडक्ट से। दोस्तों ये तो हुई कंपनी की बात। अब दोस्तों बात करते हैं इसके फाइनेंशियल फंडामेंटल्स के बारे में। तो दोस्तों 2018 से लेकर 2021 तक का अगर इसका रेवेन्यू देखें तो इंक्रीजिंग है, पर दोस्तों 2021 के अंदर इसको इसका रेवेन्यू है वो स्थिर हो गया, मतलब इसके अंदर हमें ग्रोथ देखने को नहीं मिली है। दोस्तों इसका सीधा कारण है कोविड। कोविड के कारण क्या है कि इसके रेवेन्यू पर काफी फर्क पड़ा है, लॉकडाउन भी लगे हैं, इसके कारण स्टोर्स वगैरह भी बंद हुए हैं, और हमने फर्स्ट वेव, सेकंड वेव और अभी थर्ड वेव भी हम देख रहे हैं, जिसके कारण क्या है कि इसके रेवेन्यू पर थोड़ा बहुत इफेक्ट हमें देखने को मिला है। और दोस्तों 2020 के प्रॉफिट की बात करें तो 1300 करोड़ रुपए के आसपास इसने प्रॉफिट जनरेट किया 2020 के अंदर, और 2021 के अंदर इसका प्रॉफिट है 200 करोड़ रुपए घटकर 1100 करोड़ रुपए हो गया है। तो दोस्तों इसका सीधा कारण कोविड ही है। और दोस्तों आगे आने वाले दिनों में अगर ऐसी सिचुएशन हम नहीं देखते हैं तो मुझे लगता है इसके रेवेन्यू और प्रॉफिट के अंदर काफी इंक्रीमेंट हमें देखने को मिलेगा। और दोस्तों एक और खास बात की कोविड वाली सिचुएशन के बाद भी ये कंपनी प्रॉफिट के अंदर है, जो इसके लिए बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट हो जाता है। तो दोस्तों इसके फाइनेंशियल काफी मजबूत नजर आ रहे हैं। और दोस्तों बात करें आज की तारीख में इसके ऊपर डेप्ट की, तो लगभग पांच सौ दस करोड़ रुपए के आसपास का डेप्ट है इसके ऊपर आज की तारीख में, जो नेग्लिजिबल हम मान सकते हैं। और दोस्तों इसका जो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है जीरो पॉइंट जीरो चार का, जो मतलब काफी सही है। और दोस्तों जिसकी आरओई मतलब रिटर्न ऑन इक्विटी है नौ पॉइंट पैंतालीस परसेंट की, जो कि देखा जाए तो थोड़ी अभी कम चल रही है। और दोस्तों इसका जो ईपीएस चल रहा है मतलब अर्निंग पर शेयर है बाईस पॉइंट आठ का। और दोस्तों इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की भी बात करें तो चौहत्तर पॉइंट निन्यानवे परसेंट की जो हिस्सेदारी है प्रमोटर की, और म्यूचुअल फंड वालों की होल्डिंग जो है छह पॉइंट तेईस परसेंट की, और म्यूचुअल फंड वालों की होल्डिंग थोड़ी बहुत इंक्रीज हुई है। और डीआईएस मतलब जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं उनकी होल्डिंग है जीरो पॉइंट इक्यावन परसेंट की।
और दोस्तों एफ I I मतलब फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, उनकी होल्डिंग है 9.44% की, लगभग आधा परसेंट की जो उनकी हिस्सेदारी है वो थोड़ी घटी है। दोस्तों रिटेलर्स की जो होल्डिंग है लगभग 8.83% की। दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न भी काफी अच्छा है और शेयर कोई भी प्लेज नहीं है, मतलब कोई भी शेयर गिरवी नहीं है। तो अब दोस्तों बात करते हैं कि शेयर कितनी तक डाउन जा सकता है और, और इसके अलावा इसका नेक्स्ट टारगेट क्या रहना चाहिए। तो दोस्तों ये शेयर जो है उनसाठ सौ रुपए तक हाईएस्ट गया था और इसका जो हाईएस्ट पीई हमने देखा, मतलब इसका जो पी रेशियो हाईएस्ट देखा 300 के आसपास का, काफी ओवर वैल्यूड हो गया था। इस कारण क्या है कि शेयर में हमें काफी गिरावट देखने को मिली है और अभी जो ये शेयर चल रहा है लगभग तैंतालीस सौ बाईस रुपए के आसपास। तो उस हिसाब से इसका जो पी निकल कर आ रहा है 177 के आसपास, मतलब 177 के आसपास इसका पी निकल कर आ रहा है अभी जो इसकी प्राइस चल रही है उस हिसाब से। और बाकी दोस्तों इसके पिछले 2-3 सालों का पीई देखें तो लगभग इसका जो एवरेज पीई है 135 140 के आसपास होना चाहिए और उस हिसाब से इसकी जो प्राइस है लगभग 3000 के आसपास होनी चाहिए। और दोस्तों मुझे लगता है 3000 के लेवल हमें अभी नहीं देखने को मिलेंगे। और काफी जो ब्रोकरेज फर्म्स है उन्होंने इसका टारगेट जो नेक्स्ट बताया, मतलब ये नेक्स्ट गिर सकता है उनचालीस सौ तक, इसका जो लेवल है सपोर्ट लेवल बता रहे हैं कि उनचालीस सौ तक ये गिर सकता है। और हालांकि कुछ ब्रोकरेज फर्म्स हैं उन्होंने इसका टारगेट दिया है छत्तीस सौ के आसपास भी ये और शेयर गिर सकता है, पर ये फिक्स नहीं है क्योंकि अभी जो कोविड की थर्ड वेव आ रही है जिसके कारण क्या है कि इसके रेवेन्यू के अंदर हो सकता है थोड़ी बहुत और हमें गिरावट देखने को मिले। तो इस कारण क्या है कि जो इसका टारगेट लगाया जा रहा है लगभग उनचालीस सौ के आसपास ये शेयर थोड़ा बहुत गिर सकता है, पर ये चीजें फिक्स नहीं है। और उसके बाद जो लॉन्ग टर्म के अंदर इसका जो टारगेट रखा गया है, नेक्स्ट टारगेट है लगभग चौवन सौ रुपए के आसपास। मतलब अभी इसके अंदर थोड़े थोड़े पैसे डालकर अगर हम एंट्री करते हैं तो नेक्स्ट जो इसका टारगेट निकल कर आ रहा है लगभग चौवन सौ के आसपास, अगर इसको हम लॉन्ग टर्म में होल्ड करते हैं तो। तो दोस्तों जो ये टारगेट है उनचालीस सौ और छत्तीस सौ के आसपास, ये लेवल जो है टच हो या ना हो ये कोई फिक्स नहीं है। बाकी अगर हम इस शेयर में एंट्री करनी है, मतलब हमें इस शेयर को लेना है, तो दोस्तों आप धीरे धीरे करके इसके अंदर एंट्री कर सकते हैं। मतलब आपका अगर टारगेट है एक लाख रुपए इसके अंदर इन्वेस्ट करने का, तो आप क्या करें, एक एक दो दो शेयर लेके इसके अंदर एंट्री कर सकते हैं, मतलब आज से ही एंट्री कर सकते हैं। उसके बाद अगर उनचालीस सौ का लेवल छूता है, मतलब जो इसका सपोर्ट लेवल है उनचालीस सौ का, उसके आसपास भी ये आता है तो आप अपना 20 से 30% का अमाउंट और इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर हमें इसके बाद छत्तीस सौ का भी लेवल देखने को मिलता है तो हमारे लिए एक मौका है खरीदारी करने का, तो हम और पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं इसके अंदर। और बाकी मुझे छत्तीस सौ तक गिरने की उम्मीद कम नजर आ रही है। और बाकी दोस्तों अगर आप इसमें एंट्री करें तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से करें, लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये शेयर काफी अच्छा है। और बाकी दोस्तों जब स्थितियां नॉर्मल हो जाएगी उसके बाद क्या है कि शेयर के अंदर हमें काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। और बाकी दोस्तों इस शेयर के अंदर आप इन्वेस्ट करें तो आप अपना भी एनालिसिस लगाएं और उसके बाद अपनी रिस्क पर इस शेयर के अंदर इन्वेस्ट करें, इससे क्या है कि आपका रिस्क काफी कम हो जाएगा। तो दोस्तों मुझे लगता है हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको पसंद आई होगी और आपके माइंड में जो भी कंफ्यूजन था काफी हद तक क्लियर हो गया होगा। दोस्तों हमारा वीडियो, हमारी जानकारी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे और भी जानकारी रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। और अगर आपको बेल आइकन पर दबाने के बावजूद भी नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है तो आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन के अंदर है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस के अंदर।